तीन पीसेस लिए हैं मैंने, एक मेन फैब्रिक, एक अस्तर और एक रफली कपड़ा। एक मैंने बीच में फॉर्म लिया है, फॉर्म को मैं चारों तरफ़ से तीनों के बीच में रखूँगी फॉर्म और आइट साइड कपड़ों को रखते हुए इस तरीके से तीनों कपड़ों को हम एक बराबर में सिल लेंगे और इनमें हम क्विल्ट दे देंगे। क्विल्ट हमने आप चाहें जिस भी शेप में दे सकते हैं, मैंने तिरछे में दे रखे हैं तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने सारे कपड़े में हम क्विल्ट दे देंगे। अब क्विल्ट देने के बाद मैं इसे जितना भी चारों तरफ़ से मेरा कपड़ा एक्स्ट्रा बचा हुआ है उसे कर लूँगी सारा कट। कट करने के बाद देखिए कुछ फाइनल लुक इसका इस तरीके से आता है और इसे करूँगी मैं डबल इस तरीके से। सुल्टी साइड से ही हमने डबल करना है जहाँ से हमारा मेन फैब्रिक होगा। तो देखिए इसकी लंबाई मैं आपको बता दूँ, फोल्ड करने में आठ है और वैसे सोलह है और चौड़ाई जो है मैंने दस रखी हुई है। तो आठ इंच जहाँ पर हमारा बीच में जो इसका डबल करके पार्ट आता है उसमें हम देखिए इस तरीके से नीचे निशान लगाएँगे और यहाँ से साढ़े तीन इंच पे ऊपर को हम निशान लगाएँगे। इन निशानों को हमने दोनों साइड लगाना है, जो साढ़े तीन वाला हमारा निशान है इस साइड से भी और उस साइड से भी हम एक निशान लगा के मार्क करके लाइन को ड्रॉ कर देंगे। तो इस तरीके से हमारा इतना हिस्सा कंप्लीट हो जाएगा। अब इसे हमने ऐसे ही छोड़ना है और ऊपर हमने लगानी है इस पर चैन। चैन हम किस तरीके से लगाएँगे देख लीजिए, उल्टी साइड पहले नीचे को रखेंगे और एक सिलाई पहले हम इसमें सीधी करेंगे इस तरीके से। इतना करने के बाद फिर इसे हम इस तरीके से पलटेंगे और इसकी हम देखिए इस तरीके से एक टॉप स्टिच भी लगा देंगे, जिससे कि हमारी जो चैन है वो अच्छी तरीके से बैठ जाती है। अब इसी तरीके से हमने सेकंड साइड भी करना है, आप देख सकते हैं। इसमें पहले हम एक सीधी सिलाई लगाएँगे। सीधी सिलाई लगाने के बाद इस पर भी हम एक टॉप स्टिच या प्रेस स्टिच आप जो भी कहते हैं वो आप इस पर करेंगे। तो प्रेस स्टिच भी हम इस पर कर लेते हैं और प्रेस स्टिच करने के बाद अगर आपको प्रेस स्टिच इस तरीके से करने में दिक्कत होती है तो आप चैन को अलग भी कर सकते हैं। मैंने अलग नहीं की है, मैंने इसी तरीके से करके रेडी कर लिया है। अब मैं इस पर डाल दूँगी रनर। रनर डालने के बाद आप देख सकते हैं जो हमारा बीच वाली हमने लाइन ड्रॉ की थी और जो साढ़े तीन इंच पर ड्रॉ की थी उसे हम इस तरीके से लेंगे। मतलब कि जो बीच वाला हिस्सा है उसे हम अंदर को डालेंगे और जो साढ़े तीन साढ़े तीन इंच के हमने दो निशान लगाए थे उन्हें हम इस तरीके से मिलाएँगे और आइट साइड से हम लगाएँगे इस पर सिलाई। इसीलिए हमने मार्क किया था ताकि हमें कपड़े को जब हम ऊपर को फोल्ड करें तो हमें कोई भी दिक्कत ना हो। आप यहाँ पर डबल सिलाई कर लीजिए। तो इस तरीके से मैंने डबल सिलाई कर करके एक साइड कंप्लीट की है, दूसरी साइड भी मैं इसी तरीके से सिलूँगी।
बस ध्यान रहे, आप जो भी हमने मार्क किया है, मार्क से मार्क को मिला करके ही सिलाई करना, तो हमारी जो इसकी फिटिंग वगैरह है वो बिल्कुल सही आएगी। अब इस तरीके से हमने मेजर करने के बाद इसे इस तरीके से सिल लिया है, रफ एसेस को हटा दिए हैं। अब रैप एसेस को हम बंद करने के लिए देखिए किस तरीके से हमने एक कंट्रास्ट का कपड़ा लिया येलो कलर का, और उसको इस तरीके से मैंने इस पर पहले एक स्टिच लगाई है। तो देखिए इस तरीके से स्टिच लगाएंगे और कपड़े को इस तरीके से ध्रो करके इसमें इस तरीके से फोल्ड करके इसे हम सिल लेंगे। इसके लिए मैंने एक लूप तैयार की थी तो उसे भी मैं इसे लगा लूँगी यहाँ पे। दोनों साइड में से आप किसी भी साइड लगा सकते हैं इसे। तो इस तरीके से लूप लगा करके मैं इसे तैयार करूँगी। सेम इसी तरीके से हम सेकंड साइड भी रेडी करने वाले हैं, लूप हम एक ही साइड लगाएंगे। तो इसी तरीके से मैं दूसरी साइड भी मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब आप इसका फाइनल लुक देखेंगे कि पाइपिंग जो मैंने कंट्रास्ट में कपड़ा लगाया है कितना सुंदर लग रहा है, और आपको इसमें दो पॉकेट्स मिलेंगी और वो भी बिल्कुल कितनी बढ़िया मैंने इसके अंदर से देखिए कपड़ा लगा करके कितना बढ़िया सिला है। आपको कोई भी रफ ऐसे इसमें नज़र नहीं आएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।